जय हिंद बच्चों, स्वागत है अपने इसी यूट्यूब चैनल पर। बच्चों, आज के इस वीडियो में कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए sociology यानी समाजशास्त्र के most important अतिलघु उत्तरीय प्रश्न लेकर आए हैं, जो 2024 board exam के लिए Very important रहेगा। बच्चों, यहाँ जो है एन सी ई आर टी रहेगा और सभी board के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। तो चलिए देर न करते हुए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि जनजाति जनजाति को परिभाषित कीजिए। दोस्तों, ये सब जो क्वेश्चन लाए हैं जब सब परीक्षाओं में पूछे गए हैं। जनजाति को परिभाषित कीजिए। चलिए इसका हम लोग उत्तर देखेंगे। एक जो है समाजशास्त्री हैं राल्फ लिंटन के अनुसार सरलता रूप में जनजाति एक ऐसा मानव समूह है जो एक विशेष भूभाग पर रहता है तथा जिसमें सांस्कृतिक समानता, निरंतर संपर्क तथा कुछ विशेष हितों के कारण सामुदायिक एकता की भावना होती है एवं जिसका जीवन रीति रिवाज और व्यवहार के तौर तरीके आदिम अर्थात आदिकालीन विशेषताओं से क्या होता है, युक्त रहते हैं, उसे जनजाति कहते हैं। देखो बच्चों, जो जनजाति होती है वो देखो जंगलों पहाड़ों वगैरह में ये सब जगह रहती है। अगला क्वेश्चन है, भारत में जनजातियों की किन्हीं तीन विशेषताओं का उल्लेख कीजिए अथवा जनजाति समूह समुदाय की प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। लगातार कई वर्षों से परीक्षाओं में दोस्तों पूछा जा रहा है। देखो 2022, 2023 कई वर्षों से पूछा जा रहा है। चलिए इसका उत्तर देखते हैं हम लोग। देखो प्रत्येक प्रत्येक जनजाति का एक नाम होता है। नंबर दो, जनजाति के सदस्य एक समान भूभाग पर निवास करते हैं। प्रत्येक जनजाति की जो है एक सामान्य भाषा होती है। जातिवाद से होने वाली तीन हानियों के बारे में लिखिए। जातिवाद से होने वाली तीन हानियों के बारे में लिखिए। तो जातिवाद से होने वाली तीन हानियां निम्नलिखित है। नंबर एक, अस्पृश्यता को प्रोत्साहन। नंबर दो, उच्च जाति की तानाशाही। नंबर तीन जो है भाग्यवाद को प्रोत्साहन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, संयुक्त परिवार की विशेषताएं क्या है बच्चों। most important question है ये भी। संयुक्त परिवार की विशेषताएं क्या है। देखो नाम से लग रहा है संयुक्त परिवार, जिसमें कई सारे लोग रहते हों। संयुक्त परिवार की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित है। नंबर एक, बड़ा आकार। देखिए संयुक्त परिवार जो होता है बड़ा होता है। सामान्य निवास, सामान्य रसोई, संयुक्त संपत्ति, कर्ता की जो है प्रधानता। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, अंतर्विवाह को समझाइए। ये भी देखो इंपॉर्टेंस है, पूछा गया है परीक्षाओं में। अंतर्विवाह किसे कहते को समझाइए। तो जब एक व्यक्ति अपने जीवन साथी का चुनाव अपने ही समूह से करे तो ऐसे विवाह को अंतर्विवाह कहते हैं। अगला क्वेश्चन है बच्चों, विस्तारित परिवार से आप क्या समझते हैं। देखो ये भी कई वर्षों परीक्षाओं में पूछा गया है। तो इस प्रकार के परिवार में सभी रक्त संबंधी एवं कुछ अन्य संबंधी भी सम्मिलित होते हैं। ऐसे परिवारों के सदस्यों की संख्या जो है बहुत अधिक होती है।
अगला क्वेश्चन है कि मातृवंशी परिवार से आप क्या समझते हैं? मातृवंशी परिवार, देखो कई वर्षों ये भी पूछा जाए परीक्षाओं में। मातृवंशी परिवार बच्चों जिसमें माता ही सर्वे सर्वा होती है, ठीक है, जिसमें मुखिया माता ही होती है, वह जो है मातृवंशी परिवार होता है। ऐसे परिवार में वंश परंपरा माँ के नाम से चलती है और माँ से जो है पुत्रियों के वंश नाम मिलते हैं। मालाबार के जो है नगरों में यही प्रथा प्रचलित है। देखो ये क्वेश्चन लगातार कई वर्षों परीक्षाओं में पूछा जा रहा है दोस्तों, most important 2024 board exam के लिए वेरी इंपॉर्टेंस है। नातेदारी को परिभाषित कीजिए। देखो कई वर्षों से लगातार परीक्षाओं में पूछा जा रहा है। नातेदारी अथवा नातेदारी से आप क्या समझते हैं, दो तरह से पूछ सकता है, या तो नातेदारी को परिभाषित कीजिए पूछ सकता है, या नातेदारी से आप क्या समझते हैं। देखो बच्चों नातेदारी को रिश्तेदारी कहते हैं, ठीक है। सामाजिक रूप से मान्यता प्राप्त ऐसे संबंधों को नातेदारी या स्वजनता कहा जाता है जो रक्त, विवाह अथवा दत्तकता पर जो है आधारित होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि नातेदारी के प्रमुख प्रकार लिखिए। तो नातेदारी के प्रमुख प्रकार निम्नलिखित है। नंबर एक समरक्त संबंध, नंबर दो विवाह संबंध है। अगला क्वेश्चन है कि जात की विशेषताएं लिखिए। देखो ये भी इंपॉर्टेंस है, जात की विशेषताएं। धुरिये ने जात की छह विशेषताओं का उल्लेख किया है। नंबर एक समाज का खंडात्मक विभाजन, नंबर दो जो है संस्तरण, नंबर तीन भोजन तथा सामाजिक सहवास पर प्रतिबंध, नंबर चार ना, नागरिक एवं धार्मिक योग्यताएं एवं विशेषाधिकार, नंबर पाँच पेशे के अप्रतिबंधित चुनाव का अभाव, नंबर छः विवाह संबंधी प्रतिबंध। चलिए अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे अतिलघुत्तरी। भारत में जनजातियों की किन्हीं तीन विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। अगला क्वेश्चन है कि भारत में जनजातियों की किन्हीं तीन विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। आइए इसका उत्तर देखते हैं हम लोग। जनजातियों की प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार है बच्चों। नंबर एक, प्रत्येक जनजाति का एक नाम। नंबर दो जो है समान भूभाग। नंबर तीन समान भाषा, सामान्य संस्कृति, शिक्षा का अभाव, अंतर्विवाह, आत्मनिर्भरता, विस्तृत आकार, सामान्य निषेध, स्वतंत्र राजनीतिक संगठन, परिवारों का समूह। प्रथाओं के दो कार्यों को लिखिए। आइए क्वेश्चन देखते हैं, सब इंपॉर्टेंस है दोस्तों। प्रथाओं के दो कार्यों के लिखिए। तो प्रथाएं सीखने के कार्य में मदद करती हैं, प्रथाएं अनेक सामाजिक परिस्थितियों से अनुकूल करने में मदद करती हैं, प्रथाएं व्यक्तित्व निर्माण में सहायता करती हैं, प्रथाएं समाज के लिए कल्याणकारी होती हैं, प्रथाएं सामाजिक जीवन में एकरूपता उत्पन्न करती हैं। अगला क्वेश्चन है कि जात पूर्वाग्रह को परिभाषित कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, ये भी इंपॉर्टेंस है। जात पूर्वाग्रह को परिभाषित कीजिए। यही जात पूर्वाग्रह क्या है?
तो भारतवर्ष में अनेक जातियों के लोग बच्चों रहते हैं, हम लोग जानते हैं। विभिन्न धर्मों को ले विभिन्न जातियों विभिन्न धर्मों को के लोग जो है भारतवर्ष में रहते हैं। भिन्न भिन्न जात के लोग एक दूसरे को समान दृष्टि से देखते हैं। उच्च जात में निम्न जात के प्रति अनेक पूर्वाग्रह प्रचलित है। उदाहरण के लिए जब वैश्य जात के व्यक्ति को कोई लाला कोई लाला कहता है तब कहने के मस्तिष्क में लाला की प्रतिमा बनती है। उच्च जात के लोग निम्न जात के लोगों का को जो है सेवक या नौकर की दृष्टि से देखते हैं। पुत्र अधिमान्यता शब्द से क्या तात्पर्य है? अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि जो है पुत्र अधिमान्यता शब्द से क्या तात्पर्य है, इंपॉर्टेंस है। तो चलिए इसका उत्तर देखते हैं। देखो बच्चों, जिन समाजों में परिवार के लोग परिवार में पुत्रियों की तुलना में पुत्रों को अधिक महत्व देते हैं तो उस व्यवस्था को पुत्र अधिमान्यता कहते हैं, यानी पुत्रों को अधिक मान्यता देना पुत्र अधिमान्यता कहते हैं। प्रायः पितृसत्तात्मक समाजों में यह व्यवस्था पाई जाती है जहाँ पिता ही सब कुछ होता है। प्रायः परिवार में बड़े पुत्र को अधिक जो है महत्व दिया जाता है। अगला क्वेश्चन है कि अनुसूचित जाति की तीन समस्याएं बताइए। अनुसूचित जाति जिसको हम लोग एससी कहते हैं भारतीय संविधान में, तो अनुसूचित जाति की तीन विशेषताएं बताइए, इंपॉर्टेंस ये भी है बच्चों। तो पहला है, देखो अनुसूचित जाति की तीन विशेषताएं निम्नलिखित है। नंबर एक, जनजाति की मुख्य समस्या भूमि से अलग होना। नंबर दो, ऋणग्रस्तता, अज्ञानता आदि कारणों से यह लोग बंधक मजदूर बन जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या वृद्धि से क्या तात्पर्य है? Very important question, कई वर्षों परीक्षाओं में पूछा जा रहा है। जनसंख्या वृद्धि से बच्चों क्या तात्पर्य है? देखो नाम से ही लग रहा है कि जनसंख्या में तेजी से वृद्धि लाना। देखो कट, कोई क्वेश्चन कठिन नहीं होते हैं, <clears throat> समझोगे उसको आराम से तो अपने आप आ जाएगा। जनसंख्या वृद्धि से क्या तात्पर्य है? तो किसी राज्य अथवा देश में किसी निश्चित काल जैसे कि छः महीने, एक वर्ष, दस वर्ष में होने वाले व्यक्तियों की संख्या में वृद्धि को जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। भारत में जनसंख्या वृद्धि का पता लगाने के लिए प्रत्येक दस वर्ष में जनगणना कराई जाती है। कितने वर्षों बाद बच्चों? दस वर्षों बाद। भारत में जनसंख्या वृद्धि रोकने के सुझाव दीजिए। कैसे जनसंख्या रोका जा सकता है? क्योंकि भारत में जनसंख्या बच्चों बहुत तेज़ी से फैल रही है। पहले चीन का स्थान था, पहला स्थान था, लेकिन अब दूसरा, अब पहला स्थान जो है जनसंख्या के मायने में भारत का हो गया है। चीन को पीछे छोड़ दिया है भारत जनसंख्या के मायने में। तो कैसे रोका जा सकता है? तो ये इसका उत्तर देखते हैं हम लोग जो है, भारत में जनसंख्या वृद्धि रोकने के उपाय। भारत में जनसंख्या वृद्धि रोकने रोकने के निम्नलिखित उपाय हैं। नंबर एक, शिक्षा का प्रसार प्रचार प्रसार किया जाए, परिवार नियोजन, विवाह की आयु में वृद्धि किया जाए, जो छोटी उम्र में विवाह कर देते हैं उसमें वृद्धि किया जाए, संतानोत्पत्ति की सीमा का निर्धारण, सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना, संतति सुधार कार्यक्रम, जीवन स्तर को ऊंचा उठाने का प्रयास, स्वास्थ्य सेवा एवं मनोरंजन के साधन, जनसंख्या शिक्षा, संचार माध्यमों द्वारा प्रचार प्रसार।
अगला क्वेश्चन है बच्चों, माल्थस का जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत क्या है? ये क्वेश्चन बहुत पर पूछा गया, अगले वर्ष भी पूछा गया था परीक्षाओं में। माल्थस का जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत क्या है? चलिए आइए इसका उत्तर हम लोग देखते हैं। देखो, माल्थस के अनुसार बच्चों जनसंख्या दोगुनी रफ्तार से एक दो चार आठ सोलह बत्तीस से बढ़ती है, जबकि संसाधनों में सामान्य गति एक दो तीन चार पाँच से ही वृद्धि होती है। परिणामतः प्रत्येक पच्चीस वर्ष बाद जनसंख्या दोगुनी हो जाती है, ये माल्थस का कहना है। अगला क्वेश्चन है, जन्म दर से आप क्या समझते हैं? जन्म दर से आप क्या समझते हैं? तो प्रति एक हज़ार जनसंख्या पर जीवित जन्म जन्मों की संख्या जन्म दर कहलाती है। जन्म दर निकालने का सूत्र है बच्चों, कुल नवजात जन्म बटे कुल जनसंख्या गुणे एक हज़ार, एक हज़ार से गुणा कर देंगे तो निकल आएगा। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। <clears throat> समाज किसे कहते हैं? तो बच्चों समाज ऐसे लोगों का समूह है जो समान संस्कृति का सहभाजन करते हैं, एक, एक विशेष प्रादेशिक क्षेत्र में रहते हैं तथा जिनका एक पृथक एकीकृत अस्तित्व होता है, उसे समाज कहते हैं। एकीकरण क्या है? आइए इसका उत्तर देखते हैं हम लोग। एक ऐसी प्रक्रिया जिसके अंतर्गत समाज की विभिन्न इकाइयाँ एकताबद्ध होती हैं, अर्थात एक दूसरे के साथ मिलकर एकता सूत्र में बंध जाती हैं, उसे जो है एकीकरण कहते हैं। ग्रामीण समुदाय की किन्हीं दो मुख्य विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, ग्रामीण समुदाय किन्हीं दो मुख्य विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। तो ग्रामीण समुदाय किन्हीं दो विशेषताएं निम्नलिखित है। नंबर एक, ग्रामीण समुदाय में धर्म एवं परंपरागत बातों पर अधिक बल दिया जाता है। नंबर दो, इन समुदायों में भाग्यवादिता एवं अशिक्षा का जो है बाहुल्य रहता है, यानी भाग्य पर लोग ज़्यादा चलते हैं, मेहनत नहीं करते हैं। समुदाय की तीन विशेषताएं बताइए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि समुदाय की तीन विशेषताएं बताइए। तो समुदाय की प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित हैं बच्चों। देखो, निश्चित भूभाग, व्यक्तियों का समूह, सामुदायिक भावना, सर्वमान्य नियम, स्वतः विकास, विशिष्ट नाम, अस्थायीपन, अनिवार्य सदस्यता, व्यापक उद्देश्य। ये जो है समुदाय की जो है प्रमुख विशेषताएं हैं। अगला क्वेश्चन है, स्व स्ववाचन किसे कहते हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, स्ववाचन किसे कहते हैं? तो बच्चों गहनतापूर्वक स्वयं का आत्मनिरीक्षण करने की योग्यता को स्ववाचन कहते हैं। समुदाय से क्या आशय है? समुदाय से आप क्या समझते हैं अथवा करके देगा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लगातार कई वर्षों परीक्षाओं में पूछा जा रहा है। समुदाय से आप क्या समझते हैं? जब कभी जब कभी किसी छोटे बड़े समूह के सदस्य इस प्रकार साथ साथ रहते हैं कि उनका साथ रहना किसी विशेष प्रयोजन या स्वार्थ से न होकर समान जीवन के कारण होता है, तो ऐसे समूह को हम समुदाय कहते हैं।
आरोपित पहचान क्या है दोस्तों? अगला क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आरोपित पहचान क्या है। तो निपुणता एवं योग्यता से इतर किसी व्यक्ति की जन्म तथा संबंधों के आधार पर पहचान को जो है आरोपित पहचान कहते हैं। संस्कृति से आप क्या समझते हैं? संस्कृति से क्या आशय है? देखो बच्चों, इसका उत्तर देखें हम लोग। समाज का सुशिक्षित तथा प्रतीकात्मक पक्ष जिसमें भाषा, रीति रिवाज, परंपरा इत्यादि शामिल होते हैं तथा जिसका संचार पीढ़ी दर पीढ़ी होता है, संस्कृति कहते हैं उसे। अगला क्वेश्चन देखें, इंपॉर्टेंस क्वेश्चन चल रहा है दोस्तों इस समय, सब क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे गए हैं। वर्ग से आप क्या समझते हैं? अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, वर्ग से आप क्या समझते हैं? तो वर्ग समान सामाजिक स्थिति वाले व्यक्तियों का समूह है। व्यक्ति लौकिक आयाम जैसे शिक्षा, पेशा, आय, आवासीय दशा का जीवन स्तर आदि पर अपनी अर्जित स्थिति के आधार पर एक वर्ग का सदस्य होता है। समाज में समान अर्जित स्थिति वाले व्यक्ति एक वर्ग की रचना करते हैं। वर्ग के सदस्यों में वर्ग चेतना पाई जाती है, इसी को कहते हैं वर्ग। समूह की विशेषताएं बताइए। समूह की जो है विशेषताएं बताइए। चलिए इसका उत्तर हम लोग देखते हैं। पूछा गया था 2022 में भी लगातार दो वर्षों से। तो समूह की विशेषताएं बच्चों इस प्रकार है। एक से अधिक सदस्यों की बहुलता समूह में वैसा होता है, ये सब अपने मन से लिख सकते हो तुम लोग। समूह और संपर्क और अंतःक्रिया, पारस्परिकता की जो है चेतना, अंतःक्रिया करने वाले लोगों में अपने को एक इकाई समझने की भावना, समान लक्ष्य, समान मानदंड, सामान्य मूल्य, ये सब क्या है, समूह की विशेषताएं हैं। लघु समुदाय की विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। लघु समुदाय, लघु माने होता है क्या बच्चों? लघु माने होता है छोटा। तो लघु समुदाय की विशेषताएं का उल्लेख कीजिए। देखो 2023 में पूछा गया था। तो रॉबर्ट रेडफील्ड ने लघु समुदाय की चार विशेषताएं बताई हैं जो निम्नलिखित हैं। नंबर एक लघुता, विशिष्टता, समरूपता, नंबर चार जो है आत्मनिर्भरता। ये जो है लघु समुदाय की विशेषताएं हैं। समाज को परिभाषित कीजिए। तो बच्चों क्या है समाज? देखो ये भी पूछा गया परीक्षाओं में। तो पार्सन्स के अनुसार समाज को उन मानवीय संबंधों की जटिलता के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो साधन और साध्य के रूप में की गई क्रिया के फलस्वरूप उत्पन्न होते हैं, चाहे वे यथार्थ हों या केवल प्रतीकात्मक हो। उसी को हम लोग क्या कहते हैं? समाज कहते हैं। तो बच्चों ये थे मोस्ट important अतिलघुत्तरीय प्रश्न कक्षा बारह के विद्यार्थियों के लिए समाजशास्त्र के।